हेलो इन्वेस्टर्स, इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को Vedanta Ltd और Tata Power के साथ में कुछ ऐसी कंपनीज के शेयर्स के बारे में बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहां पे Bonus, स्प्लिट और डिविडेंड अनाउंस कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप लोग देख रहे हैं FinoMedia By Aarush। आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वैसे तो मैंने पूरी कोशिश करी है जो भी बड़े-बड़े अनाउंसमेंट्स हैं उन्हें इस वीडियो के अंदर मैं कवर करूं। पहले शेयर की अगर हम बात करें, कंपनी का नाम है इंगरसोल रैंड इंडिया लिमिटेड। आज की ट्रेडिंग सेशन में कंपनी का जो शेयर है लगभग हमें साढ़े पाँच परसेंट की तेजी दिखाता देखने को मिला। एक्चुअल में एक ही ट्रेडिंग सेशन के हिसाब से मोमेंटम काफी जबरदस्त था। Four thousand six hundred and fifty five rupees के ऊपर ये कंपनी का शेयर क्लोज हुआ। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो इंगरसोल रैंड इंडिया ने जो है डिविडेंड अनाउंस कर दिया है फिफ्टी फाइव रुपीस का। आपको आपके हर एक शेयर पे पचपन रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा। एक्चुअल में डिविडेंड वैल्यू काफी अच्छा है और इसको देने की एक्स डेट रिकॉर्ड डेट जो है ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ नवंबर यानी कि सत्ताईस नवंबर की रखी गई है। तो कल का दिन छब्बीस नवंबर का दिन आप लोगों के पास में लास्ट चांस रहेगा इस कंपनी के शेयर को परचेस करने के लिए, ताकि यहां पे आपको इसके डिविडेंड का बेनिफिट मिल पाए। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है मल्टीबेस इंडिया लिमिटेड। आज के ट्रेडिंग सेशन में कंपनी का जो शेयर है लगभग हमें तीन परसेंट की गिरावट करता देखने को मिला। फेयर इनफ, ठीक ठाक गिरावट है। फाइव हंड्रेड एंड फोर्टी एट रुपीस पे कंपनी का शेयर क्लोज हुआ। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो मल्टीबेस इंडिया ने जो है डिविडेंड अनाउंस कर दिया है फिफ्टी थ्री रुपीस का। आपको आपके हर एक शेयर पे फिफ्टी थ्री रुपीस का डिविडेंड दिया जाएगा। एक्चुअल में ये डिविडेंड वैल्यू काफी ज्यादा अच्छा है, आप खुद शेयर प्राइस के साथ कंपेयर कर सकते हैं। अप्रॉक्सीमेटली टेन परसेंट का डिविडेंड बन जाता है करंट मार्केट प्राइस के हिसाब से। और इसको देने की भी ex date record date same day की रखी गई है, यानी कि ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ नवंबर की। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है खजानकी ज्वेलर्स लिमिटेड। ये कंपनी का जो शेयर है आज की ट्रेडिंग सेशन में लगभग हमें डेढ़ से दो परसेंट की तेजी दिखाता देखने को मिला। सिक्स हंड्रेड एंड ट्वेंटी फोर rupees पे क्लोज हुआ। इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें उससे पहले एक बड़ी और एक पॉजिटिव अपडेट आप लोगों के साथ में शेयर कर लेता हूं। अगर आप लोग चाहें तो मेरा हंड्रेड परसेंट फ्री वाला टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे आपको लिंक मिल जाएगा। यहाँ पे मैं आप लोगों को रेगुलर बेसिस पे कैश के ऊपर मैं स्टॉक्स पे बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करता हूं, शॉर्ट टर्म के लिए स्कैल्पिंग सेटअप और वही मिड टर्म के लिए स्विंग ट्रेडिंग सेटअप प्रोवाइड करता हूं। कोई भी risky segment, F and O, futures and options या मार्जिन ट्रेडिंग हम नहीं करते हैं, तो सब कुछ एकदम सेफ एंड सिक्योर है और एकदम फंडामेंटली फाइनेंशियली स्ट्रॉन्ग कंपनीज के शेयर्स को ही मैं पर्सनली जो लेता हूं वही आपको रिकमेंड करता हूं। तो डेफिनेटली आप ज्वाइन कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन पे आपको लिंक मिल जाएगा। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो खजानकी ज्वेलर्स ने जो है डिविडेंड अनाउंस कर दिया है जीरो पॉइंट फाइव जीरो रुपीज का। आपको आपके हर एक शेयर पे ज्यादा नहीं, सिर्फ और सिर्फ पचास पैसे यानी कि फिफ्टी पैसे का डिविडेंड दिया जाएगा और इसको देने की भी ex date record date same day की रखी गई है, यानी कि ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ नवंबर की।
अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है डायमंड पावर इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड। आज के ट्रेडिंग सेशन में कंपनी का जो शेयर है हमें चार परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी दिखाता देखने को मिला, one thousand four hundred and fifty nine rupees पे क्लोज हुआ। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो डायमंड पावर इंफ्रास्ट्रक्चर ने जो है stock split अनाउंस कर दिया है वन इस टू टेन के रेशियो से, जिसका मतलब काफ़ी सिंपल है, अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो वो टोटल में दस शेयर्स में कन्वर्ट हो जाएगा, चाहे फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के जितने मर्जी शेयर्स हों, आपके सभी के सभी शेयर्स यहाँ पे दस गुना हो जाएंगे। एक्चुअल में स्प्लिट रेशियो काफी अच्छा है और इसको देने की एक्स डेट रिकॉर्ड डेट जो है थर्ड ऑफ दिसंबर यानी कि तीसरी दिसंबर की रखी गई है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है विप्रो लिमिटेड। विप्रो का जो शेयर है आज के ट्रेडिंग सेशन में हमें दो परसेंट से ज़्यादा की तेजी दिखाता देखने को मिला और अप्रॉक्सीमेटली five hundred and eighty three rupees पे क्लोज हुआ। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो सभी को पता है विप्रो ने जो है Bonus अनाउंस करके रखा है वन इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब काफी सिंपल है, अगर आपके पास में विप्रो का एक शेयर है तो वो दो शेयर्स में कन्वर्ट हो जाएगा। ये सिंपली आप ये भी कह सकते हैं आपके पास में कंपनी के जितने भी शेयर्स हैं उतने ही शेयर्स का आपको Bonus मिलेगा, आपके सभी के सभी शेयर्स यहाँ पे डबल हो जाएंगे। और इस Bonus को देने की एक्स डेट रिकॉर्ड डेट जो है फाइनली विप्रो ने अनाउंस कर दी है, जो कि थर्ड ऑफ दिसंबर यानी कि तीसरी दिसंबर की ही रखी गई है। तो ऐसे एकदम लेटेस्ट अनाउंसमेंट्स पाने के लिए प्लीज आप चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Vedanta Ltd. वेदांता का जो शेयर है आज के ट्रेडिंग सेशन में पॉइंट वन नाइन परसेंट के एक छोटे से माइनर करेक्शन के साथ फोर हंड्रेड एंड फोर्टी फोर rupees पे क्लोज हुआ। Vedanta Ltd की तरफ से एक इंपॉर्टेंट और एक पॉजिटिव अपडेट सामने आ रही है। बेसिकली यहाँ पे इक्विटी रश करके एक ब्रोकरेज फर्म है, ज़्यादा वेल रेप्यूटेड या ज़्यादा जाना माना तो नहीं है, बट हाँ मैंने चेक करा है, इतना ज़रूर है कि सेबी रजिस्टर्ड है, सारे कंप्लायंसेस को फॉलो कर रहा है, प्लस इनके पास A U M assets under management काफ़ी अच्छे हैं, तो कहीं ना कहीं ट्रस्ट वर्दी है। बाकी इक्विटी रश ने जो है Vedanta Ltd के शेयर के ऊपर में बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है और जो टारगेट प्राइस दिया है फोर हंड्रेड एंड एटी फाइव rupees का दिया है। लगभग फोर हंड्रेड एंड फोर्टी फोर rupees से लेके फोर एटी फाइव रुपीज़ तक की एक जो रैली है इक्विटी रश एक्सपेक्ट करके चल रहा है Vedanta Ltd के शेयर के ऊपर में। अब वेदांता की एज अ कंपनी अगर हम बात करें, सभी को पता है फंडामेंटली फाइनेंशियली वेदांता काफ़ी स्ट्रॉन्ग है और एक्चुअल में कंपनी के अंदर पोटेंशियल काफ़ी ज़्यादा है। अगर आप बिजनेस वाइज भी देखेंगे डेफिनेटली वेदांता का जो बिजनेस है काफ़ी ज़्यादा वेल डाइवर्सिफाइड है और हर एक सेक्टर के अंदर कंपनी ग्रोथ और प्रॉफिट दोनों ही इंक्रीज करती देखने को मिल रही है टाइम टू टाइम। अगर यहाँ पे देखा जाए तो एक्चुअल में कंपनी आपको लॉन्ग रन में तो काफ़ी अच्छे रिटर्न्स डिलीवर करके दे सकती है। जस्ट कंपनी के ऊपर एक छोटी सी प्रॉब्लम है, वो है डेट लोन की problem. All over Vedanta group पे जो है लोन काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन अब कंपनी ने जो है काफ़ी टाइम से लगातार पेमेंट्स करी है लोन की और काफ़ी हद तक लोन को कम भी कर लिया है। और एक्चुअल में मैनेजमेंट का कहना यह है आने वाले एक से डेढ़ साल में मेजोरिटी ऑफ the loans को ये लोग पे ऑफ कर देंगे, मतलब उसके बाद में एक माइनर सा लोन रह जाएगा या ऑलमोस्ट ना के बराबर हो जाएगा। मैनेजमेंट का मेन फोकस है ऑलमोस्ट कंपनी को डेट फ्री करना है और इसके अलावा ग्रोथ हमें काफ़ी ज़्यादा रैपिड चाहिए। तो ये दोनों चीज़ों पे मैनेजमेंट अभी फोकस कर रहा है और ये दो कंपनीज के लिए, ये दो चीज़ें कंपनी के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छी और अहम है। कहीं ना कहीं देखा जाए एक्चुअल में Vedanta Ltd के अंदर पोटेंशियल काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन अभी अगर आप देखेंगे कंपनी का शेयर इतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा है। लेकिन सच बताऊं तो निराश होने वाली बात नहीं है, because actual में मिड टर्म तक यानी कि आने वाले कुछ महीनों के अंदर फॉर श्योर वेदांता का शेयर आपको काफ़ी अच्छा परफॉर्म करता देखने को मिलेगा। और 485 का टारगेट ज़रूर छोटा है, लेकिन ये जो टारगेट है शॉर्ट टर्म में अचीव नहीं होगा, इसको अचीव होते होते भी आपको कुछ मल्टीपल मंथ्स का टाइम लग जाएगा। तो अगर आप वेदांता के शेयर के अंदर में एंटर कर चुके हैं या करने वाले हैं तो आपका जो माइंड है वो मिड टर्म के हिसाब से मेकअप करके चलिएगा, यानी कि कुछ मल्टीपल मंथ्स तक आपको कंपनी के शेयर को होल्ड करना पड़ेगा। शॉर्ट टर्म गेम नहीं है वेदांता, मिड टर्म से लेकर लॉन्ग टर्म में फॉर श्योर कंपनी काफी अच्छे रिटर्न्स आपको बना के देगी और एक्चुअल में इतना पोटेंशियल है कंपनी के अंदर। तो जरूर से अब अगर आप लोग चाहें Vedanta Ltd के शेयर पर आपकी नजर बना के रख सकते हैं एंड जरूर से कंपनी के शेयर को जो है आपकी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड करिएगा। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट अपडेट की। कंपनी का नाम है Tata Power company. Tata Power का जो शेयर है आज के ट्रेडिंग सेशन में 0.4% के एक छोटे से माइनर करेक्शन के साथ 412 रुपीस पे क्लोज हुआ। Tata Power की तरफ से एक काफ़ी बड़ी और एक पॉजिटिव अपडेट ही सामने आ रही है। बेसिकली यहाँ पे मोतीलाल ओसवाल करके एक काफ़ी जाना माना ब्रोकरेज फर्म है। I am pretty sure आप सभी ने मोतीलाल ओसवाल का नाम तो डेफिनेटली सुना होगा। इस ब्रोकरेज फर्म ने जो है Tata Power के शेयर के ऊपर में बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है और जो टारगेट प्रोवाइड कराए 509 रुपीस का कराए। लगभग चार सौ बारह रुपये से लेके पाँच सौ नौ रुपये तक की एक जो रैली है या फिर एक बड़ा अपसाइड मोमेंटम है वो यहाँ पे मोतीलाल ओसवाल एक्सपेक्ट करके चल रहा है Tata Power के शेयर के ऊपर में। अब Tata Power की एज अ कंपनी अगर हम बात करें, सभी को पता है फंडामेंटली फाइनेंशियली Tata Power काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। ऊपर से पावर सेक्टर के अंदर कंपनी काम कर रही है, जो सेक्टर पहले तो ऑलमोस्ट डेड था, अभी काफ़ी हद तक चलने में आया है और एक्चुअल में फ्यूचर प्रोजेक्शंस और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, सभी को पता है। अब मेन चीज़ आती है टाटा ग्रुप की कंपनी है तो रिस्क वाली भी कोई ऐसी बात नहीं है, आपका इन्वेस्टमेंट एकदम सेफ एंड सिक्योर है और इन्वेस्टर्स का ट्रस्ट भी यहाँ पे Tata Power के ऊपर काफ़ी ज़्यादा बना हुआ है। एक्चुअल में Tata Power जो है काफ़ी बढ़िया रिटर्न्स देने के बाद काफ़ी लंबे टाइम से स्लो हो चुका है, लेकिन डरने की बिल्कुल बात नहीं है बिकॉज आने वाले कुछ महीनों के अंदर फॉर श्योर जैसी रैली पहले Tata Power ने दिखाई थी वैसा ही एक मोमेंटम हमें देखने को मिलेगा, क्योंकि at the end of the day power sector से कंपनी बिलोंग करती है, फंडामेंटली फाइनेंशियली स्ट्रांग है, जस्ट एक बड़ी पॉजिटिव न्यूज़ या फिर एक बड़े बाइंग प्रेशर की जरूरत है, उसके बाद कंपनी का शेयर फॉर श्योर यहाँ से स्काई रॉकेट होने का भी पोटेंशियल रखता है। फिलहाल के लिए ये बड़ी बातें हो गई, ये लंबे टाइम की बातें हो गई। हम अब वापस आते हैं अपने पाँच सौ नौ रुपये के टारगेट पे। तो देखिए जो पाँच सौ नौ रुपये का टारगेट है डिसेंट टारगेट है, लेकिन इतना भी छोटा नहीं है कि शॉर्ट टर्म में अचीव हो।
एटलीस्ट अगर आप 509 का टारगेट ले रहे हैं Tata Power के शेयर पे, तो आपको कंपनी के शेयर को 8-10 महीने या उससे भी ज़्यादा के लिए होल्ड करना पड़ेगा, तब जाके 509 रुपीज़ का जो टारगेट है आपको अचीव होता देखने को मिलेगा। एक्चुअल में बात करें तो 509 रुपये का टारगेट काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, आ, साल भर से ज़्यादा में भी अचीव हो जाता है तो भी फॉर श्योर एक अच्छा रिटर्न आप इसे कह सकते हैं। At the end of the day ना ही कंपनी ना ही शेयर में कोई प्रॉब्लम है। एक्चुअल में Tata Power पे तो आप नज़र बना के रख ही सकते हैं और ज़रूर से कंपनी के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड करिएगा। लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो है तो उसके अंदर भी कोशिश करिए Tata Power को आप ऐड करें। बाकी Vedanta Ltd हो गया, Tata Power हो गया, इन दोनों के अलावा आपको जिस भी कंपनी के शेयर को परचेस करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको उसके अनाउंसमेंट का बेनिफिट मिल पाए, तो उस पर्टिकुलर शेयर को आपको उसकी एक्स डेट से पहले पहले परचेस कर लेना होगा। इस वीडियो के अंदर इतना ही रखेंगे, यही कुछ कंपनीज के शेयर्स थे जिनकी तरफ से बड़ी अपडेट्स आ रही थी। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो फॉर श्योर वीडियो को लाइक करना, चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा, because ऐसे वीडियोस मैं आप लोगों के लिए डेली बेसिस पे लेकर के आता रहता हूं। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.